हेलो एवरीवन, नेक्स्ट टॉपिक हमारा Gel Filtration Chromatography का है। Chromatography मैं पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ इसके पहले वाले वीडियो में, ठीक है। तो Gel Filtration Chromatography chromatography का ही एक टाइप है जिसको मैं आपको समझा दे रही हूँ। इसमें होता क्या है, पहली बात तो ये Gel Filtration Chromatography को हम लोग sizeexclusionchromatography या molecularsievechromatography या फिर कहीं कहीं gelpermeationchromatography के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये जो Gel Filtration Chromatography और ये जितने भी नाम है सब एक ही है। इसमें क्या होता है, सेपरेशन होता है किस बेसिस पर, साइज़ के बेसिस पे। मतलब हम इसमें साइज़ के बेसिस पे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करते हैं, यही इसका प्रिंसिपल है। कोई पूछे Gel Filtration Chromatography का क्या प्रिंसिपल है तो आप क्या बताएंगे कि it is the separation technique या type of chromatography in the in which the molecules are separated on the basis of their size, ठीक है। अब इसमें स्टेशनरी फेज जो होता है वो पोरस नेचर का होता है। पोरस नेचर का मतलब क्या होगा, सॉलिड होगा, ठीक है। पोर्स प्रेजेंट होंगे उसमें। वो पोर्स किस चीज़ के हो सकते हैं, डेक्सट्रन, पॉलीएक्रिलामाइड, एग्रोज, इन तीनों के छोटे छोटे जैसे पोर्स टाइप के होते हैं मॉलिक्यूल्स। आप पहले गोले गोले बना लेंगे जिसमें पोर्स होंगे, ठीक है। जैसे आपने डेक्सट्रन की गोले गोले बना लिए, पॉलीएक्रिलामाइड की गोले गोले बना लिए, एग्रोज की गोले गोले बना लिए, ठीक है, छोटे छोटे। और तो उसमें से जो भी मॉलिक्यूल पास होगा उसमें क्या होंगे, पोर्स होंगे ना, उसमें से पास हो सकते होंगे। जैसे आपने एक जेल बना लिया एग्रोस का, तो उसमें बहुत ही छोटे छोटे साइज़ के पोर्स होते हैं जिसमें से मॉलिक्यूल को पास होने में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक। तो स्टेशनरी फेज पोरस नेचर का होगा, इन सब चीज़ों का बना होगा। अगर एग्रोस का बना है तो उसको लार्ज मॉलिक्यूल्स के सेपरेशन में यूज़ होगा, इन दोनों का बना है तो स्मॉल या मीडियम मॉलिक्यूल्स के सेपरेशन में वो यूज़ होगा। मोबाइल फेस कैसा होना चाहिए, इनर्ट होना चाहिए। ऐसा ना हो कि मोबाइल फेस जो हमारा मिक्सचर के कंपोनेंट है उनके साथ रिएक्शन कर ले, तो उसमें या तो घुल जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी, हम उसको सेपरेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इनर्ट होना चाहिए, कोई रिएक्शन नहीं करना चाहिए मिक्सचर के कंपोनेंट से। उसके अलावा क्या होना चाहिए, can dissolve the components of mixture, dissolve कर लेना चाहिए लेकिन उसे रिएक्शन नहीं करना चाहिए उसको, ठीक है, कि कुछ और ही बना दिया। Can dissolve the component of a mixture. Example क्या है, क्लोरोफॉर्म, टोल्यूइन एटसेट्रा। अच्छा, हमें जिस तरीके के मॉलिक्यूल्स का सेपरेशन करना होता है उसी हिसाब से हम मोबाइल फेस को सेलेक्ट करते हैं। जैसे अगर मान लीजिए कि हमें हाइड्रोफोबिक मॉलिक्यूल का सेपरेशन करना है तो क्लोरोफॉर्म को यूज़ करेंगे ताकि वो उसमें सॉल्युबल सॉल्युबलाइज हो सके, ठीक है। तो मोबाइल फेस को हमें जिस भी मॉलिक्यूल का सेपरेशन करना होता है उसके अकॉर्डिंग ही हमें सेलेक्ट करना पड़ता है। और एक चीज़ मैंने बताना इसमें भूल गई थी कि ये columnchromatography का टाइप है। ये जो हमारा Gel Filtration Chromatography है ये एक तरीके की columnchromatography जिसमें हम कॉलम का यूज़ करते हैं। कॉलम का मतलब क्या है, ग्लास का एक कॉलम होता है जिसमें हम स्टेशनरी फेज के रूप में क्या भर लेते हैं, हम पोरस नेचर के ये सब मॉलिक्यूल्स जो होंगे उनको भर लेंगे, उनकी छोटी छोटी गोलियां बनाएंगे, उसमें भर लेंगे, ठीक है। और वो पोरस नेचर के होंगे, मतलब इनके इस गोलियों के अंदर छोटे छोटे छेद होंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने सैंपल को इसमें डालेंगे, फिर मोबाइल फेस को पास कराएंगे। मोबाइल फेस लिक्विड नेचर का होगा, वो पास कराएंगे। तो उससे क्या होगा, जो हमारे मिक्सचर के कंपोनेंट हैं जो बहुत छोटे छोटे साइज़ के हैं वो इसी पोर्स के अंदर इंट्रैप हो जाएंगे, मतलब जैसे पास होंगे उसके बाद इसके अंदर ये आएंगे, सेमी परमीबल नेचर का इनका जो बाहर का मेम्ब्रेन होती है वो सेमी परमीबल होती है। तो क्या करेगा, जो हमारे मॉलिक्यूल्स हैं मिक्सचर के उसके अंदर आ जाएंगे छोटे मॉलिक्यूल, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे मोबाइल फेस डालेंगे तो वो धीरे धीरे निकलेंगे, क्योंकि पोरस नेचर का है तो उनको छेद में अपने फंसा के रखेगा, धीरे धीरे पानी डालेंगे ऊपर से तो वो निकलता जाएगा। लेकिन जो लार्ज मॉलिक्यूल हैं वो इसके अंदर घुसेंगे नहीं, उनका साइज़ क्या होता है, स्पोर साइज़ से बड़ा होता है, तो इसके अंदर घुसेंगे नहीं, वो साइड में जो जो छोटी मोटी जगह खाली है, ये जो वॉइड जो है उसमें से होके वो पहले पास हो जाएंगे। तो जब हम इसमें लार्ज और स्मॉल मॉलिक्यूल्स को डालेंगे, के मिक्सचर को डालेंगे, तो जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होंगे वो पहले बाहर आ जाएंगे इस बीच वाली जगह में से होते हुए, और छोटे मॉलिक्यूल क्या होंगे, ये इस जेल के पोर्स में फंस जाएंगे और धीरे धीरे पास होंगे, ठीक है। तो जो जितना बड़ा मॉलिक्यूल होगा उतनी जल्दी पास होगा, जो जितना छोटा होगा उसको उतना ही टाइम लगेगा। ये भी प्रिंसिपल में आप लिख सकते हैं कि लार्ज मॉलिक्यूल्स पहले पास हो जाएंगे, इल्यूट हो जाएंगे या बाहर निकल जाएंगे, बिकॉज क्या होगा, वो पोर्स के अंदर ट्रैप नहीं होंगे। स्मॉलर मॉलिक्यूल मोर टाइम लेंगे इल्यूशन में, क्योंकि वो क्या होंगे, पोर्स के अंदर ट्रैप हो जाएंगे, तो उनको पास होने में जब और जब तक हम मोबाइल फेज नहीं डालेंगे ऊपर से वो नहीं पास होंगे, ठीक है। तो ये इसका प्रिंसिपल है, इसको आप नोट कर सकते हैं। अब इसकी एप्लीकेशन देख लीजिए कहाँ कहाँ पे होती है, एप्लीकेशन भी लिखना ज़रूरी होता है एग्जाम में। तो एप्लीकेशन क्या है, प्यूरिफिकेशन में, तो कोई भी आपका chromatography आ जाए उसमें आप ये पॉइंट तो लिखेंगे ही कि ये प्यूरिफिकेशन में यूज़ होता है मॉलिक्यूल्स के। डीसॉल्टिंग में मतलब मान लीजिए कोई एक हमारे पास कम, कोई भी मिक्सचर है, इसमें सॉल्ट को अलग करना है, हम हमें जैसे प्रोटीन के मिक्सचर में से सॉल्ट को अलग करना है तो हम डीसॉल्टिंग के लिए भी ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं। प्रोटीन लिगेंड बाइंडिंग स्टडीज़ के लिए यूज़ करते हैं। जैसे प्रोटीन लिगेंड बाइंडिंग स्टडीज़ के लिए ज़्यादा सुटेबल एफिनिटी chromatography होता है, जिसको हम कल पढ़ेंगे। उसके अलावा प्रोटीन फोल्डिंग स्टडीज़, देखिए अगर प्रोटीन फोल्ड होगी तो उसका साइज़ छोटा हो जाएगा, उसको इल्यूट होने में टाइम लगेगा। अगर प्रोटीन खुली हुई होगी, अगर वो फोल्डिंग कंडीशन में नहीं होगी तो उसका साइज़ बड़ा हो जाएगा, तो उसको जल्दी पास होने वो इस मतलब जो हमारा Gelfiltration chromatography की कॉलम से जल्दी पास हो जाएगी, ठीक है। तो उस बेसिस पे हम उसकी फोल्डिंग की स्टडीज़ कर सकते हैं। मॉलिक्यूलर मास को डिटरमाइन कर सकते हैं कि जो पहले इल्यूट हो रहे हैं उनका मास ज़्यादा है, जो देर से इल्यूट हो रहे हैं उनका मास कम है, तो इस बेसिस पे हम मॉलिक्यूलर मास का भी डिटर्मिनेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद हम एफिनिटी chromatography वाला वीडियो लेकर के आएंगे। तब तक के लिए थैंक यू।